हलो एवरीवन वेल्कम अगें आन योर यूट्यूब चैनल ट्रेमिंग फिजिक्स लास्ट क्लास में हम लोग बने विटा अगर दो या दो से अधिक बॉड़ी है और उसमें से किसी भी एक बॉड़ी का मोशन बाकी बॉड़ी पर डिपेंड कर रहा है तो उनके डिस्प्लेश्मेंट वेलोसिटी या एक्सेलरेशन के बीच रिलेशन क्या होगा इसको हम कैसे फाइंड आउट करेंगें आज हम इनहीं पर नियुमेर्कर्स करेंगे और फिर न्यूटन सेकेंड लॉग का कॉंस्ट्रेंट रिलेशन में एप्लिकेशन क्या है इसको सीखेंगे तो क्विस्टिन नम्मर वन करते हैं और क्विस्टिन नम्मर वन यह है एक पर्फेक्ट्ली स्मूथ टेबल है यहां पे एक ब्लॉक है इस ब्लॉक का नाम ए दे दे और फिर यहां पे एक मासलेश पुली है जिससे ब्लॉक भी बदाया है और यहां पे स्ट्रिंग ऐसे पास कर रहा है ऐसे कनेक्टिव है अब क्विस्टिन यह पूछ रहा है कि अगर ब्लॉक ए टूर्च राइट वन पॉइंट ब्लॉक ए टूर्च राइट सपोज कर लो फोर मीटर मूव कर रहा है फाइंड आउट डिस्प्लेश्मेंट आप ब्लॉक भी ब्लॉक भी का डिस्प्लेश्मेंट क्या होगा यह हमको निकाल रहा है क्यों कैसे करेंगे हम क्या करेंगे टेंशन और डिस्प्लेश्मेंट के डॉट प्रॉड़क्ट का सम जीरो पुट कर देंगे यहां पर टेंशन टी ऐसे लगेगा इस डारिक्शन में यहां पर टेंशन टी क्योंकि सेव इस्क्रिन है तो टेंशन टी रहाएगा अब tension और displacement का dot product 4T हो गया क्योंकि same direction में है और यहाँ पे इस body पे tension 2T लग रहा और displacement negative direction में तो minus 2T y is equal to 0 T और T cancel out हो गया यानि y is equal to 2 meter तो y का displacement यह लिए ब्लॉक B का displacement क्या होगा वही 2 meter downwards second question करते है velocity पे कर लेते है acceleration पे तो बहुं सारे problem कल हमने कराया थे so acceleration पे कोई question नहीं करेंगा वेलोसिटी पे कर लेते है question no 2 horizontal surface है और यहाँ पे block A एक string से connected है जो पूरी से पास कर रहा है और यहाँ पे block B यह यह एंगल horizontal के साथ दिया हुआ है 37 degree और यह एंगल horizontal के साथ दिया हुआ 53 degree 53 degree question यह है कि अगर block B 60 meter per second से move कर रहा so find velocity of block A at this instant block A का velocity क्या होगा इस instant पे हमको find out करना है so कैसे find out करेंगा वही पहले tension दिखा है इस block A पे tension T इधर लग रहा होगा block B पे tension T इधर लग रहा होगा same string mass less in its tangible so tension T same होगा अब tension और velocity के dot product का sum 0 से equate कर देंगे तो यहां होगा T into V cos 37 dot product ले रहा होगा T minus 53 so 180 minus 53 is equal to 0 so T T आगे रहा होगा यहां पे T होगा रहा होगा और cos 180 minus theta cos theta होगा तो minus और cos 53 क्या होगा होगा 3 by 5 so 60 into 3 by 5 is equal to 0 5 or 5 cancel out होगा 4 V is equal to 60 into 3 अब 4 से यह cancel out करें तो 15 times होगा यानि V is equal to तो कितना होगा भई 45 meter per second तो block A का velocity 45 meter per second होगा चल्ड़ तो यह तो kinematics से related problems होगा अब dynamics प्याते हैं यानि यह चीज हमने पढ़ा है यह तो directly stack के questions generally यही questions पूछे जाते वेटर लेकिन तो next करने जा रहा है वो बड़ा lengthy question होगा और वो exam में बहुत कम पूछा जाता है लेकिन कुछ इस तरीके से question frame कर सकते है कि कम step है solve किया जा सके तो इस type के problem को हम देखते है question दे रहा है यहाँ पे एक block है जो पुली से string से connected हो पुली से pass कर रहा है massless pulley यहाँ पे again massless pulley और एक block है कर रहा है और यह इस तरीके से connected है so this is 2 kg block this is 3 kg block all surfaces are perfectly smooth question क्या है find acceleration of each block दोनों block का acceleration का यह हमको लिखा रहा है अब कैसे करने तो देखो रिलेशन भी लगाना होगा पहले newton second law देखते है कैसे लगेगा तो forces show कर दे यहाँ पे tension T towards right और यहाँ पे tension T upwards यहाँ पे tension T upwards यहाँ पे mg यानि 30 newton downwards यहाँ पे 20 newton downwards और normal reaction N upwards अब acceleration में रिलेशन हम निकाले तो दोनो block का acceleration निकालना है इस block का acceleration A मान लेते है वे निकालना है तो कुछ तो मानना होगा तो इसका acceleration A मान लेते है अब इसका acceleration क्या होगा तो towards right होगा वो होगा कितना तो इसका acceleration A dash मान ले तो A dash into tension dot product ले लिए इस इक्वल तो यहां पे टेंशन और एक्सेलरेशन का डॉट प्रोडेक्ट क्या होगा माइनस 2T इन्टू A इस इक्वल तो जीरो यानि A डाइस क्या आगे विटा 2A तो अगर इसका एक्सेलरेशन ए ले रहा है तो इसका एक्सेलरेशन क्या होगा 2A यह हमने constant relation apply करके निकाला गए अब इसको हम अटा दे अब Newton second law लगा के हम problem को solve कर सकते है तो इस पे Newton second law लगा है तो acceleration के direction में जो force लग रहा है positive is equal to mass into acceleration 4A equation number one यहां पी Newton second law लगा है तो acceleration के direction में जो force है positive 30 माइनस एक्सेलरेशन क्या positive जो force है नेगेटिव क्या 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 करें यह तेंशन का value यहां पे पुट कर जेंगे तो 30 माइनस T क्या है 4A तो यह होगा 8A is equal to 3A so 11A is equal to 30 so a is equal to 30 by 11 अब एक्सेलरेशन क्या होगा तो एक्सेलरेशन इसको block a कर दें यह चलो यह 3 kg यह 2 kg तो एक्सेलरेशन आप ब्लॉक 3 kg एक्सेलरेशन आप ब्लॉक 3 kg का एक्सेलरेशन इसको नाम दे दें यह क्या होगा 60 क्योंकि यह 2A के बराबर होगा और यह A है by 11 meter per second square तो इस तरीके से यह problem हम solve करेंगे तो यह हमारा का question number 3 अब नेक्स आते है question number 4 पे क्या है देखते बितर so question number 4 क्या है देखते बितर क्या है चलो करें crystal number 4 crystal number 4 crystal number 4 ऐसे ले लेते है यह frictionless wire है horizontal frictionless wire और यहां पे एक ring है जो without friction इस पे slide कर सकता है इस ring से एक inextensible thread connected है frictionless massless pulley से पास कर रहा और यहां पे एक block हैं कर रहा ऐसे इस ring का mass हम suppose कर ले 1 kg और इस block का mass suppose कर ले 4 kg यह एंगल दिया हुआ है 37 degree find acceleration of ring and block at the moment at the moment we are soon in figure soon in figure जिस moment पे figure में शोकिया है उस moment पे acceleration क्या होगा इन दोनों का यह बताना है सो पहले तो हम constraint relation से दोनों acceleration के बीच में relation निकाल ले इसका acceleration हम suppose कर ले a क्या लिया होई a इसका acceleration towards right a' हम ले लेते हैं तो इन दोनों acceleration में relation क्या होगा यहां पे टेंशन टी इधर लगेगा और यहां पे टेंशन टी इधर लगेगा अब इसका acceleration towards right ले रहे विटा a' तो a' t cos 37 यह हो गया dot product plus क्या हो जागा minus at हो जागा क्योंकि opposite direction में तो यह minus हो गया minus at is equal to क्या हो जागा 0 t cancel out हो गया तो a' is equal to यह होगा 4 by 5 तो 5 a by 4 तो इसका acceleration towards right क्या होगा विटा 5 a by 4 अब newton second law हमको apply करना में है तो newton second law के application के लिए यहां पर 40 newton downwards लगेगा यहां पर mg यानि 10 newton downwards लगेगा नॉर्मल रीक्शन वायर के वज़े से अपवर्स लगेगा अग्सेलरेशन के डारेक्शन में इस tension को रिज़ॉप करेंगे और पर्पंडिकुलर डारेक्शन तो अग्सेलरेशन के डारेक्शन में tension का component कितना हो गया वैं T cos 37 यानि 4 T by 4 4 T by 5 और perpendicular direction में इधर कितना हो जगा 3 T by 5 अब Newton second पहले इसके उपर लगा ज़े बिटा तो acceleration के direction में जो force पॉजिटिव 4 T acceleration के opposite minus T is equal to mass into acceleration 4 A यहां से tension हम निकाल सकते हैं तो tension is equal to क्या हो गया 40 minus 4 A equation number 1 अब यहां पहीं Newton second लो लगा है तो acceleration के direction पे जो force positive 4 T by 5 acceleration के opposite force negative कोई है नहीं है परपेंडिकुलर वाला नहीं लेंगे is equal to mass di 1 kg into acceleration 5 A by 4 अब T का यह value यहां पहें पूट कर देंगे तो 4 by 5 is equal to 5 A by 4 अब इसको इधर बेंगे तो इसको इधर बेंगे तो इह हो गया 40 minus 4 A is equal to 25 which is by solar A इसको इधर बेंगे तो अब यह calculation करते है यह हो गया 4 A plus 25 A by 16 यह हो गया इसको इधर जाके positive हो गया is equal to 40 16 से multiply कर दे बेटा तो इह हो गया 64 A plus 25 A is equal to 640 इसको आड कर दे तो यह हो गया 5 और चार नौ और दो और छे आठ ऑगा दो गया is equal to 640 तो A is equal to ugya 640 upon 89 अब आक्सेलरेशन लिखे तो आक्सेलरेशन अप्लच, आक्सेलरेशन अप्लच, इसे एक्पन तो यही हो जागा, 640 upon 89 and acceleration of ring तो ring का acceleration क्या बिटा इसी का 5 by 4 ताइम इसी का हो जग है तो 5 by 4 ताइम तो उपर 5 से मल्टिप्लाइ करना तो यह हो गया 0 और 5 ओक 20, 0, 2 कह रही हुआ और 5 तीस बत्तिस अपन 4 से मल्टिप्लाइ करें चारट अचतिस छे तीन और 4 ते बत्तिस और तीन पैंटिस तो इसी अचलेरेशन अप्लाइ करना विटा तो अगर हमको न्यूटन से के लाप्लाइ करना विटा तो मोर और लेस यही चीज़े हमको करनी होगी पहले कॉंस्ट्रेंट रिलेशन लगाके हम बॉड़ी के एक्सलेरेशन के बीच में रिलेशन लिकालेंगे और फिर उसके बाद क्या करेंगे वहीं न्यूटन सेकेंड लोग हर ब्लाइक पर लगागे प्रॉब्लम हमारा सॉल्व हो जागा यह सिंपल में तड़ हर कुष्टन में यही होगा तो एक और क्विश्टन करते हैं और इसको हम लास्ट क्विश्टन रखते हैं क्योंकि न्यूटन सेकेंड लोग आता तो बहुत ज्यादा ताइम देने का जरूद नहीं है यह हम खतम कर लेंगे फिर फ्रिक्ष्ण स्टार्ट करेंगे वहां पे भी न्यूटन सेकेंड तो थोड़ा लेंद यानि थोड़ा टॉफ प्रॉब्लम भी कर लिया जब तो इस तरीके से पर्फेक्ट्ली स्मूज होरिजॉंटल टेबल यहां पे एक ब्लॉक है और यहां से एक मास्ट्रिंग पास करा फिर यहां पे मास्ट्रिंग पुली और फिर यहां गया और फिर यहां पे मास्ट्रिंग पुली जो कि फिक्स है एक स्मूज टेबल पे और यहां पे दूसरा ब्लॉक रख दिया और फिर यहां पे एक ब्लॉक हैंग कर रहा है यह हो गया मास्ट्रिंग ले ले तू केजी थी केजी फाल केजी यह हो गया और फिर यहां पे हम फोर्स लगा दे जैसे इस पे इधर फोर्स लगा दे इस पे इधर फोर्स लगा दे तो कोई लिमिट नहीं है तो थोड़ा सट्व बनाने के लिए हम क्या कर रहा है इस प्रॉब्लम में फोर्स लगा दे रहे इस डायरिक्शन में तो यह एक्स्टर्मनल फोर्स हो और यह लगा दिया भई और यहां पे होर्जोंटल फोर्स लगा दे रहे कितना लगा दे 15 newton 15 newton towards right horizontal force यहां भी 10 newton towards right question यह है find acceleration of each block अब यहां पर है कि यह दो problem है conceptually देखे तो कठी नहीं जैसे पिछले questions किये थे वही है स्टिप वाइज यह लेंदी हो गए क्योंकि तीन unknown acceleration है पिछले में दो ही unknown equation था तो दो simultaneous linear equation solve करना होता है कम स्टिप में हो जाता है यहां पे तीन है तो यह थोड़ा मुश्किल है तो पहले हम constraint relation लगा लेते हैं इसका acceleration towards right A2 माल लेते हैं और इसका acceleration towards right A3 माल लेते हैं और इसका acceleration downwards A5 माल लेते हैं अब हम solve करते हैं बहीं constraint relation पहले apply करते हैं तो constraint relation apply करने के लिए पहले हमको tension लिखना होगा इसपे tension T towards right इसपे tension T upwards वही same string तो same tension लगेगा इसपे tension T upwards और यहां पे towards left tension T लगेगा तो tension और acceleration के dot product का sum क्या होगा भई 0 होगा तो यहां पे T into A2 यहां पे opposite direction में तो minus T A3 यहां भी opposite direction में तो माइनस टोटल टेंशन कितना होगा 2T केंटू A5 is equal to क्या होगा 0 होगा तो relation हमारा आगे बेटा A2 is equal to यह T cancel out होगया A3 plus 2 A5 equation number one देखो unknown कितने चार है एक दो ती और टेंशन चार तो चार equation चाहिए एक equation हमने constraint relation से लिखा अब तीन equation Newton second law लगाए तीन ब्लॉक पे जैसे यहां पे mg यानि 20 Newton और नॉर्मल रियक्शन इसको एन तू मान ले तो इसको consider नहीं करेंगे क्योंकि perpendicular direction में है ती प्लस 10 is equal to mass into acceleration यानि 2 into a यानि a2 equation number 2 इस पे लगा है तो 50 Newton नीचे लग रहा तो acceleration के direction में जो force है positive 50 2t minus 2t acceleration के opposite direction में पोर्थ क्या लग रहा है 2t minus 2t is equal to mass into acceleration यानि 5 into a5 equation number 3 अब यहां पे 10 newton second लो लगा है तो 30 newton weight downwards और normal reaction को a3 नाम दे दे एन 3 एन 3 यह acceleration के perpendicular direction में तो acceleration के direction में जो force है positive एक्सेलरेशन के opposite direction में जो force है बेटर negative is equal to mass into acceleration यानि कितना होगा मास 3 kg into acceleration a3 माना तो 3 a3 equation number 4 चार unknown है और चार equations इन चारों equation को solve करके हम solution find out कर सकते हैं चुकि यह calculation बहुत लेंदिये बेटर तो solve करने का कोई मतलब नहीं आप खुद से solve कर सकते हैं और यहां से हम a2 a3 और a5 find out कर सकते हैं तो simple तरीका देखो solve करने का क्या है जैसे यह और यह add कर दे equation number 2 और equation number 4 add कर दे तो tension cancel out हो जागा और हमको a2 और a3 में relation मिल जागा अगर solve करना तो हम आपको दिखा दे रहें चोंकि यह last question solve करके दिखाई दे रहें तो कर क्या रहे है equation number 2 plus equation number 4 यह हम कर रहें तो इसको add क्या T cancel out होगे यह होगे 25 is equal to 2 a2 plus 3 a3 equation number 5 2 times equation number 2 2 times equation number 2 plus equation number 3 equation number 2 2 ka 2 times plus equation number 3 इसको solve कर वेटा क्या रहे है तो यह 2 T और यह minus 2 T cancel out होगे यह 20 और यह 50 70 होगे is equal to इसका 2 times होगे तो यह 4 A2 4 A2 plus 5 A5 यह क्या होगे वे equation number 6 तो यहां A2 और A3 के बीच में relation है यह A2 और A5 के बीच में relation है और यह A2 A3 और A5 के बीच में relation है यानि अगर यहां से A2 हम put कर दें यहां पर तो A3 और A5 के बीच में relation आएगा और यही A2 यहां पर put कर दें तो A3 और A5 के बीच में relation आएगा fix all हो जागा चलो तो अब हम क्या कर रहा है कर दें पूको ब arbeड़े अगर तो है इंग क्यास न्हींग, इंगर रहा हम फ covenant बीच में आएगा ओ निया कर दें तो वें 1 in 5, a2 equation number 1 से किसमें पूट कर दिया भाई, equation number 5 में, तो यह यहां पर हम solve कर रहें, 25 is equal to 2 a2, 2 a2, यह निसका ट्वाइस, 2 a3, plus 4 a5, plus 4 a5, यह हो गया, यह हमने पूट कर दिया, plus 3 a3, तो यह क्या हो गया भाई, 2 और 3, 5, 5 a3, plus 4 a5, is equal to 25, equation number 7 ले ले, यह 6 है हो गया, equation number 7, calculation सही किया भी, यह इसका value यहां पर पूट कर ठीट, अब equation number 7 ले हो गया, putting, next putting a2 by 1, equation 1 in equation 6, 6 में पूट कर दे, तो यह आया 70, 70 is equal to 4 a2, तो यह हो गया 4 a3, 4 a3, plus 8 a5, 8 a5, और क्या है आप 5 a5, 5 a5, simplify करें, तो यहां से आगया, 4 a3, plus 13 a5, is equal to 70, यह हो गया भई, equation number 8, यह आगया, अब देखो, equation number 7 देखो, equation number 8 देखो, यहां से अब हम इसको solve कर सकते हैं, कैसे solve कर गया, 4 times equation 5, minus 5 times equation, 4 times equation 7, 4 times equation 7, minus 5 times equation 8, यह करने हम जा रहे है, 4 times this minus 5 times this, तो यह और यह cancel out हो गया, यहां पर आ गया, 4 से multiply किया, तो 16 a5, और यहां पर 5 से multiply किया, है, तो यह कितना हो गया भई, 100, then minus, यहां पर 5 से multiply किया है, तो 350, अब यह देखो, तो यह कितना हो भई, यह हो जागा, 65, 65 minus 16, तो यहां 15 आया, और 9, और यहां 5 और एक घटा 4, तो 49 आगया, 49 negative a5, is equal to minus, यहां पर कितना आगया, 250, यानि जो a5 है बिटा, वो हो जाएगा, 250 by 49, यह आगया हमारा a5, इसको circle कर दे रहें, meter per second square, चुकि यह positive आगया, यानि जो direction हमने लिया, वो correct है, और यह देखे तो इसको 50 अगर बाह ले तो approximately कितना हो गया, 5 meter per second square, यह downwards जा रहा होगा, 5 meter per second square से, अब a5 आ गया, तो यहां से हम क्या निकार सकते, a2, यहां से a2 निकल जागा ना भई, a5 यह पता तो a2 निकल जागा, तो यहां से देख लेते हैं, और कहीं इससे देखे, तो यहां से a3 निकल जागा, इन दोनों में तो a3 है, तो चलो, अब solve करते हैं, यह हम erase कर दे रहे, यहीं पर solve करके दिखा दे रहे आपको, तो a5 आ गया हमारा, a2 find out करें, तो यह है, 70 is equal to 4a2, 4a2 plus 5, a5 हो गया, 250 by 49, so a2 कितना होगे यह इधर आजाएगा, 4a2 is equal to 70 minus, इसको करें तो 125, इसको कितना हो जागा, हम erase कर दे रहे, तो यहां पर देखे, 70 से multiply करें तो यह हो गया, जीरो और सात नवा तिरसट तीन, आप में है चे और अठाइस, अठाइस और छे, चे अठाइस और छे चाओतिस, यही बनुए अठाइस छे चाओतिस, इसमें से यह सब्सक्राइट करना है, 1250, अच्छा, इंटू 49 भी तो यहां होगा ना, ऐसे लिए तो यहां 49 भी होगा, 49, पर यह लिया तो यह आगया फिर पूर को हम नीचे ला रहे हैं, तो यह हो गया, यहां पर जीरो और यहां पर आठ, और यहां पर तीन बचा एक और यहां पर दो, तो यह हो गया, 2180 अपन, यह कितना हो गया, इससे मल्टिप्लाइ करें तो, पर चार नवह, 36, 36, 13 और 16 और 3, 19, यह हो जागा, एक्सलेरेशन एटू, एक्सलेरेशन एट्व। अगर हम देखें यह कितना है इससे मतल्स घ् Schuld nossa और करीब 10, 10.5 के आसपास या 10.6, 10.8 कुछ इस ताइब का acceleration A2 आगे, अब हमको निकालना है A3 तो A2 आगया, तो A3 यहां से निकल जागा, तो यहां के हम solve करके दिखा देते हैं, A2 आगया, तो A3 कैसे निकालेंगे, यह हो गया, 3A3 is equal to 25 minus 2 into A2, और A2 हमारा यह है, 2180 upon 196, ध्यान देने वाली बात यह बटा, कि यह positive आया है, यानि acceleration का direction वही होगा, जो की, जो की यहां पे शो किया, A2 positive आया है, यह acceleration का वही direction होगा, जो की शो किया, अब इस problem को solve करते हैं, तो यह हो गया 25 minus, यह 2 से कटेगा न, तो 2 से कटेगा, तो यह आगया, 2180 upon, कितना हो गया, 2918, आठ अपना एक रखे 16, यह आगया रिखा, यहां पे 25 से multiply कर दे, और 25 से multiply कर दे, तो यह कितना आजेगा भई, 25 अठे, 25 तो का 100, 25 अठे, 200, यहां पे आगया, 0, कैरी 20 हुआ, फिर 25 नवा, यहां दो सो पच्चीस, तो दो सो पच्चीस, यह हो गया, दो सो पैतालिस, दो सो पैतालिस, माइनस इकिस सो असी बाई, नाइन्टी एट, यहां से इसको एरेज कर दे, और इसको एरेज कर दे विटा, अब सॉर्ब कर ले, तो यह है, कितना होगा, 2450 और यह होगा, 280, यहां 0, यहां 15, 7, यहां 3, 2, तो, so it is acceleration of a3 is equal to, यह ठीक यहां न, this 0 और यह 15, तो 7 बचेगा और यहां 3 था, तो 3 में से 1 गया दो, यहां 3 a3 is equal to 270 upon 98, so a3 is कर तो कितना आगे पेटा, 90 upon 98, यानि approximately 0.9 is acceleration आगे, तो यह 3 acceleration होगा, अब अगर हम question को देखे पेटा, तो इस time के question जन, advanced में तो नहीं आगे, या किसी भी competitive exam में नहीं आगे, क्योंकि यह इतना lengthy है, तो जब भी constraint relation से Newton's second law based equation आगे पेटा, तो दो ही block होगा, 3 block नहीं होगा, अगर होगा तो कुछ ऐसा step दिया होगा, चाहे वो equation ही देदेगा, intermediate equations जिसमें आपको बता रहोगा, सही लिखा या गलत लिखा, बाकि पूरा solve करने के लिए नहीं आया, लेकिन एक question हमने solve करके दिखा दिया आपको, calculation चेक कर लिजिएगा, हमने अपने हिसाब से तो calculation सारा सही किया, अगर कुछ गलत हो तो यह मत सोचिएगा, कि से हमने जो किया वो सही किया है, steps सारे सही होगी उसमें कहीं कुछ दिक्कत नहीं है, calculation में कुछ दिक्कत होगा तो आप comment में जरूर डानिएगा, हमको inform करेगा, हम उसको correct कर देंगे, so let us meet in next class, so our next class will be friction, take good care of yourself, sayonara, Godspeed and bon voyage.